इस दुनिया में तीन तरह के लोग रहते हैं एक वो जो सिर्फ भाग्य पर भरुशा करते हैं दूसरे वो जो कर्म पर भरुशा करते हैं और तीसरे वो जो भाग्य और कर्म दोनों पर भरुशा रखते हैं अगर हम योते शार्ष की मानें तो आज सो मुवार के दिन से पाँच राश्यों का भाग्य बुलंधियों को छूने जा रहा है। आपको बता दे कि इन राश्यों को आज सरी आपके कामकाज में सुधार होने के योग हैं। मन की चिन्ता के बारे में किसी भरोसे मंद्र इनसान से आपकी बात हो सकती है। अच्छी खबर से आपको खुशे मिल सकती है। आज अपने गुशे और निडाशा को बाहर निकलने दे। आज आप चतूरता से उल्जे हुए मामले को सुझा सकते हैं। बात करते हुए कोई भी समधान आपको मिल सकता है। लेकिन बातें आपको दिल खोल कर करनी चाहिए। जंद ही कुछ नए मौके आपको मिल सकते हैं। इस इस्तिती का फायदा उठाने में आप देर ना करें। आपके अच्छे बहवार से आपके नीजी संबंदों में भी काफी हद तक सुधार हो जाएगा। आज बहुत से लोग आपकी बात को मानेंगे। काम का जुनून आप पर हावी हो सकता है। आपके काम काज की तारीफ भी हो सकती है। गरीब को वस्तर का दान करें। आज आप तनाव से बचें। जीवन साथी की भावनाओं को समझे। नहीं तो लव लाइफ में परिशानी बढ़ सकती है। कॉमर्स वाले छात्रों को ज्यादा मेहनद करनी होगी। सबजेक्ट या फिर फिल्ड बदलने का विजार आप छोड़ दें। जो कि आपके लिए तनाव कोन है। वो समय अब गुजर जाएगा। लव लाइफ की पुरानी समस्या सुलग सकती है। आपको आज अपने लोगों का सायोग भी मिलेगा। आज आप जीवन साहती का साथ पाने के लिए जमकर पैसे भी खर्च कर सकते हैं। जीवन के लगबग हर पहलू में बदलाव करने वाले उर्जाओं का असर होगा। परिवार और प्रेमी जनों की समस्या है। सुल्जाना आपके लिए ज्यादा कारगर रहेगा। हम जिन पाँच राश्यों के लिए बात कर रहे हैं। और जिन पाँच राश्यों के लिए यह योग बंधा है। वो राशियां, मेश, करक, कन्या, ब्रिश्चक और कुम्ब राशी हैं। नेक्ट्ट नाइन स्पेच्च्छल से बनितलाया की रिपोर्ट।